डिजिटल जमाने में चोर भी डिजिटल हो गए है पर कभी सोचा नहीं ता कि Amazon और Kniftcard से भी ये फ्रॉड हो सकता है पर जब तक ये फ्रॉड अमारे साथ होता नहीं हमें पता भी नहीं चलता नहीं वह वह पूरानी स्क्याम की बात नहीं कर रहा हूँ जिसमें आपके debit card या से अमेजोन और फ्लिपकाट से सामान खरीद लिया जाता था अभी तो नया जमाने में नया फ्रॉड शुरू हो गया है जो शायद एक नॉर्मल बंदा समझ भी नहीं सकता और ये फ्रॉड और कोई नहीं अमेजोन और फ्लिपकाट के ऊपर बैटे सेलर ही कर रहे है और सेल कि सिजन में तो ये फ्रॉड जादा हो सकता है अब आप सोचोगे कि अपर बैजोन के उपर और स्ढमर ये सेलर भी वण गया है? तो ये लोग खुछ भी कर सकते है आपको ठगने कि लिए अब आप में से कई लोग Amazon और Flipkart के सेलर के बारे में जानते ही होगे पर जीने नहीं पता उनके लिए मैं थोड़ा जल्दी में यहाँ पर बता देता हूँ क्योंकि बीना सेलर के बारे में जाने ये fraud क्या है ये आप समझ नहीं सकते अब बेसिंग बात आपको तो पताई होगी कि Amazon और Flipkart सिर्फ एक platform है online product बेशने का और जो लोग इन product को Amazon और Flipkart के उपर बेशते हैं उन्हें सेलर कहा जाता है और यहीं सेलर आजकल fraud करने लगे है कैसे समझाता हूँ 5 September को शाम को मुझे एक mail आता है ये वो mail है जिसमें ये लिखा गया है कि ये company Amazon के उपर कुछ product बेशती है और उन products का वीडियो ये मुझे से बनवाना चाहती है अब यहां तब तो बात तीक तीक कोई problem नहीं था properly एक marketing company ने मुझे reach out किया था अब mail देटकर तो यहीं लग रहा था कि सब कुछ ठीक है और सब कुछ ठीक देटकर मैंने भी इन्हे reply कर दिया और यहां तक मुझे कोई शक नहीं हुआ तो मैंने इनको मेरा whatsapp नंबर भी भीज दिया और यहीं से असली दिक्कत की शुरुआ था ही अब पास तारीक के शाम को मेरा date खतम हो गया था तो मैंने छे तारीक के उस्तुबे इनके mail का reply दिया और reply देने के बाद मैं भूल गया क्योंकि मुझे नहीं लग रहा था कि positive reply आने वाला है इस समय हमारे subscriber थोड़े कम है ना इसलिए और मैं मेरे editing के काम में व्यस्त हो गया और यकीन मानिए एक गंटे के अंदर ही मुझे reply आया और वो भी WhatsApp पर जी हान 9 बजे उनका reply आया अब यहां पर मुझे थोड़ा शक हुआ क्योंकि कोई भी office 9 बजे तो खुलता है और office कुलते ही कोई reply नहीं देता है एक गंटे बाद दो गंटे बाद हमें reply आता है फिर भी मैंने मान लिया कि चलो इन्हें अपना काम करवाने की जन्दी होगी तो इन्होंने मुझे WhatsApp के उपर मेरी चानल की link मांगी जो मैंने उन्हें भेज दी अब link भेजने के बाद उ उनका management Amazon के उपर कुछ product shortlist करेगा shortlist product की link ये लोग मुझे भीजेंगे और उस link से मुझे Amazon से वो product buy करना है buy करने के बाद मुझे उस product के बारे में एक review Amazon के उपर लिखना बड़ेगा जो कि obviously positive ही होगा उसके बाद मुझे उस product का वीडियो बना कर मेरे चानल पर upload करके अनलिस करके रखना होगा और इनके approval का wait करना होगा जब मेरा ये वीडियो अपरू करेगे उसके बाद मैंने वो product जितने रुपीज का खरीदा है उतने पैसे ये मुझे return कर देगे और नीचे तो देखिए क्या माहान लाइन इनों ने लिकी है after approval you can publish the video और इसके लिए ये लुक वोसे एक proper aggravate भी sign करवाएंगे पतलब वा भाई वा और कोई होता तो शायद ही इस बात को समझ पाता पर जैसे ही इनोंने product खरीदने वाली चिंदी बात के मुझे तुरंट समझ में आया कि ये लोग product है और मुझे से ये लोग पैसे एठना चाहते है क्योंकि जो link ये मुझे बेचते उसी से मुझे product खरेदना पड़ता और पता नहीं ये लोग कौन सी link बेचते और मैं भोला बनकर अगर इनकी बातों में आ जाता तो ये लोग मेरे पैसे तो लूटी लेते इसी के साथ जो link इनों ने बेंजी है उसके त्रू मेरा phone भी hack कर लेते जैसे ही मुझे समझा कि ये product तो मैंने भी इनके मजे लेने शुरू कर दिये मैंने इनको कहा कि भाई मैं एक छोता यूटूबर हूँ मेरे पास उतने पैसे नहीं है कि मैं वो product खरीच सको आप चाहे तो मुझे product भेज दीजे मैं उसका एक detail review वीडियो बनाऊगा और वीडियो बनने के बाद आप अपना product वापस ले जाना अब ये एक proper deal थी है कि ने पर ये लोग ऐसा कैसे करते ये तो fraud थे अब fraud किन तरीकों का हो सकता था मेरे साथ जरा ये भी जान लो ये जू link भेज दे एक dummy website की मेचते जहाँ पर मैं जाकर कुछ shopping करता और shopping करते समय मुझे ये लगता कि मैं original Amazon website से ही order कर रहा हूँ पर असलियत में वो एक dummy website होती अब वहाँ जाकर मैं मेरे credit card की सारी information डाल देता जिसके बाद ये लोग मेरा credit card add करके मुझे कब लूठ लेते मुझे बता भी नह चरता यही नहीं इस link के तुरू ये मेरा phone भी hack कर सकते थे पर मेरा phone hack करकर मेरे phone का सारा data चुरा कर मुझे blackmail भी कर सकते थे इन सारी तरीकों से ये लोग मुझे ठक सकते थे अगर आप एक creator हो तो कोई भी sponsorship mail दस बार अच्छे से पढ़ कर जान लो अगर आपको सब कुछ ठ लिंक भेजी गई हो उसके उपर कभी click बद करना जब तक आपको नहीं लगे कि वह link authentic है क्योंकि ऐसे links के तुरू आजकर बहुत सारी scam हो रहे है इवन दो अगर आप एक normal user हो और Amazon और फेपकाट के आजब सेल आ रहे हैं सेल की coupons के नाम पर कई links आपको WhatsApp के उपर भी forward किये जाते तो ओन links के उपर भी click नहीं करना है नहीं तो आपकी security यहाँ पे compromise हो सकती है तो इस बात का जरूस से ध्यान रखना और इस online world में खुद को cyber सुरक्षित बनाए रखना क्या आपको पता है OnePlus के devices आजकल update के बाद dead हो रहे है अगर नहीं पता तो यह उपर वाला वीडियो देख लीजे कि क्या problem आ रही है मैं मिलूंगा आपको ऐसे ही एक और ने interesting वीडि लाव